आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे आज Alauddin Khilji की। यस, Alauddin Khilji क्या एक क्रूर शासक था या फिर एक बहुत ही चतुर सुल्तान, दोनों था। बात करेंगे। हिंदुओं के लिए तो काल, बहुत ही इंटॉलरेंट, मुस्लिमों के लिए भी काल था यह। तो Alauddin Khilji के बारे में बात करेंगे। आपने रणवीर सिंह को Alauddin Khilji के रूप में देखा, पद्मावती, बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, इसका एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। लेकिन सबसे पहले तो हमारे शानदार UPSC course को आप जरूर अवेल करें दोस्तों। इसी तरीके से हंसते खेलते हमने मेडाइवल हिस्ट्री कंप्लीट की है और बहुत ही बढ़िया तरीके से आप इस बार जो है, मतलब अगले साल आपकी रैंक आएगी अगर आप हमारी गाइडेंस पर चलते हो तो। हमको बहुत बताने में खुशी है कि जिंदल सर जो हैं उनकी गाइडेंस में जो हमारी कोर फैकल्टी है, 100 में से टॉप 10 तो उन्हीं के ही हैं जो टॉप 100 रैंक आई है। तो ज़रूर कोर्स को अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। चलो, तो ये है जलालुद्दीन खिलजी, ठीक है, और ये Alauddin Khilji, और ये है एक कंपैरिजन। जब Alauddin Khilji आया तो यहां तक पूरा आप समझिए कि उसने पूरा ये कैप्चर कर लिया, साउथ तक चला गया था वो, और जलालुद्दीन यहां तक था, ठीक है, लेकिन ये पूरा साउथ तक चला गया था। हम इसको बहुत अच्छे से बात करेंगे। तो Alauddin Khilji को समझने से पहले हमको बलबन को समझना पड़ेगा, और बलबन की कहानी मैं कवर कर चुका हूं, टेंशन की बात नहीं, बढ़िया तरीके से बलबन की कहानी मैं अच्छे से कवर की है। अब 1287 के बाद क्या हुआ? 1287 तक बलबन था। आई होप आपने पिछला लेक्चर देखा होगा, मैं आपको पूरी मेडाइवल हिस्ट्री पढ़ा रहा हूं, मैं इस्लामिक इन्वेजन बहुत अच्छे से कवर कर रहा हूं और ये आठवां लेक्चर है। तो 1287 में बलबन का देहांत। अब बलबन के बाद कौन? बलबन के बाद बुगरा खान, जो कि बंगाल का गवर्नर था, तुगरिल खान को हरा के बंगाल का गवर्नर बुगरा खान बना था, बेटा था बलबन का। तो बोला आ जाओ बेटा तुम दिल्ली में आ जाओ। तो बुगरा खान को पता था कि भैया नहीं, बहुत मुश्किल है, हम बंगाल में ही ठीक है, तो हमको बंगाल में ही रहने दो। लेकिन बुगरा खान का जो बेटा था काकदाबाद, ठीक है, ये जो बेटा था इसका, अब ये इसको गद्दी दे दी गई। इससे पहले काफी प्रयोग हुए, लेकिन अब 1287 में जब बलबन गया तो खेल खत्म ही था, कोई फायदा नहीं, तो काकताबाद को गद्दी दी। अब जैसे ही काकताबाद को गद्दी दी, ये 17-18 साल का, इसका एक दोस्त था निजामुद्दीन। कहते हैं ना कि अपनी दोस्ती बड़ा देख दाख के करो।
वरना दिक्कत होगी। अब ये सत्रह अठारह साल का लड़का सुल्तान बन गया, तो आप समझ ही सकते हैं कि क्या ही इसकी समझ रही होगी, बुगरा खान का बेटा। तो अब होता यह था कि निजामुद्दीन जो है उसकी गद्दी पर नजर और उसको ये बिगाड़ रहा था। आपके दोस्त आपको बहुत बिगाड़ते हैं, सबकॉन्शियसली आपके सबकॉन्शियसली आपके माइंड को वो कंट्रोल करते हैं और आपको पता ही नहीं है कि हम उनके कंट्रोल में हैं। तो निजामुद्दीन कहता था अरे यार शराब पियो, अय्याशी करो यार, क्या तुम कर रहे हो यार, टेंशन ना लो, अपने बाप से मत डरो यार, तुम सुल्तान हो यार, वो तो खाली गवर्नर है, तुम देखो अपने आप को, तुम पहचानो अपने आप को, कितने जबरदस्त इंसान हो तुम। तो यही काकताबाद तो जो है खूब निजामुद्दीन की बात में आके उल्टी सीधी हरकतें जो है वो करता रहता था। कहीं कभी कहीं कर रहा है, कभी कुछ गलत कर रहा है, कभी पब्लिकली कुछ गलत कर रहा है। तो एक बार पिताजी को बुगरा खान को जब ये पता चला कि भाई ये तो बहुत ही डेंजरस हो गया है और बहुत ही हाथ से निकल रहा है, तो फिर जो बुगरा खान है सोचिए अपने बेटे के खिलाफ हो गए लड़ने, अपने बेटे के खिलाफ, दोनों इधर काकताबाद इधर बुगरा खान, दोनों आपस में मिले और कुछ नहीं हुआ। छह दिन तक बातचीत हुई और बहुत समझाया बुगरा खान ने कि बेटा ऐसा है कि तुम अपनी जो पहली बात तो ये जो तुम्हारी संगत है निजामुद्दीन के साथ, इसको हटा दो, डेंजरस है बहुत ये लड़का, ये तुमको बिगाड़ रहा है, तुम समझ नहीं रहे हो और लड़ने से कोई फायदा नहीं है, अपनी जिम्मेदारी संभालो। एक पिता कहते हैं ना कि एक पिता का तो इंक्लिनेशन होता ही होता है भाई, पिता और माता, मम्मी, मदर और फादर काहे चाहे कितने भी बच्चे में ऐब हो, लेकिन वो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करते, ठीक है, बोलते मेरा बेटा सही और मेरा बेटा कभी ना कभी सुधरेगा। तो काकताबाद तो उस समय तो ठीक है, बोला कि चलो बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं साहब पिताजी और हम ऐसे ही करेंगे। फिर जब गए तो फिर निजामुद्दीन ने इसको भड़काना शुरू कर दिया। फिर काकताबाद को समझ में आया कि यार निजामुद्दीन मुझे पागल कर देगा और ये मेरी बैंड बजा देगा। तो उसके बाद निजामुद्दीन ने ऐसा बोला कि एक काम करते हैं भाई, तुम निकल जाओ। लेकिन निजामुद्दीन तब तक बहुत ऊपर तक चला गया था, बोला कि मैं तो नहीं जाऊंगा, मैं तो तुम्हारे साथ ही रहूंगा। कोई बात नहीं, काकताबाद ने उसको जहर दे दिया और निजामुद्दीन का काम खत्म। जलालुद्दीन को बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली, मलिक फिरोज को बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिली और मलिक फिरोज ने सोचा कि यार ये बढ़िया है, अब इसको हराते हैं, और ऐसे ही उसने नोबेल्स के साथ मिलके काकताबाद को भी मार दिया। कौन था मलिक फिरोज? बेसिकली जनरल था, ठीक है, बलबन के समय में काफी ज्यादा एक्टिव था। लेकिन मलिक फिरोज, ये नाम जो है ना कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि इनका नाम क्या था, उनका नाम क्या था। मलिक फिरोज बाद में कहलाया जलालुद्दीन। तो मुबारक हो, जलालुद्दीन जो है वो आ गया।
तो जलालुद्दीन खिलजी, और अब एक नई डायनेस्टी का उदय होता है खिलजी। पहले तो कायकदाबाद के तीन साल के बेटे को, तीन साल का था खाली बेटा, और जलालुद्दीन ने उसको राजा बनाया, सुल्तान बनाया कि ये 1290 में, क्योंकि तीन साल तक चला खाली, और 1290 में कायकदाबाद का देहांत हो गया। फिर उसके बाद तीन साल का बेटा था कायकदाबाद का, और बोला कि चलो तुम बन जाओ और मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा, ऐसा जलालुद्दीन ने बोला। बट इस तीन साल के बच्चे को भी मार दिया, और ultimately Jalaluddin was became the sultan. और आपको बता दूं कि अफगान, टर्क अफगान था ये, टर्को अफगान था ये, ये टर्क नहीं था, तो इसीलिए बड़ी दिक्कत थी। टर्क्स इसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे क्योंकि प्योर ब्लड नहीं था, और उस समय हेरिडिटी बहुत ज्या-, ज्यादा चलती थी कि भैया खून पवित्र होना चाहिए, मिलावट नहीं होनी चाहिए। लेकिन कोई बात नहीं, जलालुद्दीन बन गया सुल्तान अगला, और जलालुद्दीन का नाम था मलिक फिरोज। ये बहुत कई बार सवाल पूछ लिया, पूछा जा सकता है। और जलालुद्दीन ने 1290 से लेकर 1320, 30 साल तक चलती चली ये खिलजी डायनेस्टी। अब खिलजीज का उदय हो गया था। अब जैसे ही कायकदाबाद जैसे ही हटा तो बहुत सारे छोटे-छोटे किंगडम जो हैं, जैसे रणथंबोर के, सिवाना के, ठीक है, अ, तो जो छोटे-छोटे जो किंगडम है ना, जैन के, इन्होंने आजादी ले ली थी, ये आजाद हो गए थे, राजपूत आजाद हो गए थे। राजपूतों ने बोला भाड़ में जाओ तुम, हम तुम्हारे अधीन नहीं है। वैसे भी राजपूतों को हराना लगभग लगभग नामुमकिन था। तो जलालुद्दीन इनके पास गया और जलालुद्दीन इनको हराया। और अपने मतलब देखिए, हराने का मतलब ये नहीं कि ह-, वो कहते थे कि भैया देखो बेकार में युद्ध होगा, तुम हमारे साथ अंदर काम करो, क्या ही दिक्कत है, वरना इतनी बड़ी आर्मी है हमारे पास, ठीक है, ये काम हुआ। लेकिन जलालुद्दीन, आपको बता दूं कि जलालुद्दीन जो है वो 1290 में आया और सिर्फ और सिर्फ 6 साल तक रहा। 1290 से 96 तक, एक तो 70 साल का था ये, बहुत बूढ़ा था ये। दूसरा, ये बड़ा ही प्यारा सुल्तान था भैया, ये बहुत ही प्यारा क्यूटू गोलू मोलू, क्योंकि ये बहुत ही दयावान था। इसने बलबन के साथ जो किया वो किया, उसके बाद इसने कुछ किया ही नहीं। मलिक छज्जू, मलिक छज्जू जो है वो कौन था? वो बलबन का भतीजा था। और बलबन के भतीजे ने बोला कि ऐसा है गद्दी हमारी है, और क्योंकि मेरे जो है वो चाचा जान यहां पे थे और अब तुम मारे जाओगे, बस गद्दी छोड़ दो। जलालुद्दीन ने बोला आ जाओ लड़ लो, क्योंकि सेना जलालुद्दीन के साथ है और जिसके पास सेना वही जीतेगा। तो मलिक छज्जू को हरा दिया, खत्म कर दिया, खेल खत्म। छज्जू, मलिक छज्जू का रिवोल्ट जो है, ठीक है, मलिकपुरी के पास हरा दिया गया। अब उसके बाद लोगों को लगा मारा जाएगा इसको, क्योंकि जब मलिक छज्जू को पकड़ा रिवोल्ट के बाद इसको पकड़ा, उसको खूब मारा सोल्जर्स ने, कारागार में बंद कर दिया, भिखारियों की तरह कपड़े पहनाए गए और एक मिसाल कायम करनी थी कि बेटा दोबारा कभी रिवोल्ट करना नहीं। जलालुद्दीन ने बोला अरे क्या कर रहे हो यार, तुम पागल आगल हो गए, कितना बढ़िया लड़का है वो, यंग डायनेमिक है यार, तुम ऐसे कैसे कर रहे हो, बुलाओ उसको, हटाओ। तो उसको एक राजा की तरह ट्रीट किया और बैठाया, बल्कि बैठो बैठो, तुम बहुत अच्छे, खूब तारीफ की, बहुत अच्छे इंसान हो तुम यार, तुम्हारी तारीफ का तो मैं काबिल हूं, तुमने कमाल का काम किया है, वाह। और कुछ नहीं, इनकी इनकी टेंशन में मत आना, ये सब कुछ नहीं बिगाड़ेंगे तुम्हारा। मलिक छज्जू भी सन्नाटे में कह रहे भाई मैंने सोचा था मैं मर जाऊंगा, अब तक तो मेरी मुंडी लटकी रहती यहाँ पे, तुम तो यार गजब इंसान हो। खत्म। अब जो, अब देखिए क्या है कि इसमें कोई बुरी बात नहीं थी, ये बहुत अच्छी बात थी जलालुद्दीन की कि भाई अच्छा काम कर रहा था वो, सबसे प्रेम से बात कर रहा था, नॉन वायलेंस में इतना ज्यादा नहीं, जहां जरूरत थी वही वायलेंस, लेकिन ये आर्मी थोड़ी ना समझेगी भाई। उस समय रूल ऐसे नहीं होता है, इस्लामिक इन्वेजन खूनों से भरा है, बहुत ज्यादा खून से भरा है कि गद्दी के लिए आप जंग है और बहुत कंपटीशन है, अगर आप उसमें खरे नहीं उतरोगे तो आपको मार दिया जाएगा और आपके परिवार वाले ही मारेंगे, और यही हुआ। अब ये शिहाबुद्दीन जो है, ठीक है, मतलब जलालुद्दीन और उसका भाई शिहाबुद्दीन, दोनों ने मिलके जो है हम ये देखते हैं कि ये सत्ता जो है वो हथियाई थी, ठीक है। अब शिहाबुद्दीन का ही बच, बेटा था कौन, Alauddin Khilji, यानी कि एक तरीके से जो जलालुद्दीन थे वो चाचा जान थे Alauddin Khilji के, आप समझ गए। तो ये हिसाब किताब किताब जो है वो पूरा का पूरा हो रहा था। तो अब सब कुछ बढ़िया चल रहा है, अच्छे से चल रहा है। तो अब यहां पे मलिक छज्जू का रिवोल्ट, और उन्होंने कहा कि अरे अरे यार कोई दिक्कत ही नहीं। एक बार क्या हुआ कि एक बड़ा ही पी पा के जो नोबेल है वो कहने लगे मार दूंगा मैं, खत्म कर दूंगा, है क्या जलालुद्दीन। तो जलालुद्दीन ने बोला अरे कोई बात नहीं, शराब वराब पी ली है, होता है चलता है। आर्मी बोली पागल हो चुका है, पगला चुका है ये, मतलब एक खुलेआम धमकी दे रहा है। तो ऐसा हिसाब किताब था। इधर कारा का गवर्नर Alauddin Khilji, Alauddin Khilji देवगिरी गया, ठीक है, यादवाज ऑफ देवगिरी साउथ गया वो, और वहां पे रामचंद्र राजा उनको हरा के अच्छी खासी बूटी लेके आया, बाउंटी लेके आया, खूब पैसा लेके आया। आठ हजार घोड़ों के साथ गया था खाली Alauddin Khilji, आठ हजार घोड़ों के साथ गया साउथ में, और पहले बोला कि मुझे खाली मिलना है राजा से, और गया और राजा का काम तमाम कर दिया, राजा भाग गए। तो खूब पैसा लेके आया। अब उसके बाद जब जलालुद्दीन के पास पैसा लेके आया तो Alauddin Khilji ने हाँ हाँ ठीक है कोई बात नहीं यार, ज्यादा युद्ध युद्ध मत करो। Alauddin Khilji ने बोला कि भाई देखो अब वक्त आ गया है कि इनको जो है वो सबक जो है वो अब सिखाना ही पड़ेगा, ठीक है, ये चीज़ है, और अब जो है वो ऐसा चलेगा नहीं क्योंकि हद से ज़्यादा जो है वो दिक्कतें हो रही है।
तो अब क्या होता है कि Alauddin Khilji जो है भैया, वो उसको ये पता चल गया कि भाई बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है। तो जलालुद्दीन खिलजी को Alauddin Khilji ने बुलाया, ठीक है। अब देखिए जलालुद्दीन खिलजी जो है, एक और चीज हुई थी आपको बता दूं, हाँ एक और चीज में हुई थी, मंगोल्स का भी अटैक हुआ था। देखिए मंगोल जो है वो अब तक बहुत अटैक कर चुके थे, बहुत ज्यादा अटैक कर चुके थे। तो भैया परेशान हो गया था ये, है ना, बड़ा मुश्किल हो गया था। और हर वक्त मंगोल जो है वो अटैक कर रहे हैं। तो जलालुद्दीन जो है बोल रहा है कि भैया ऐसे तो चलेगा नहीं, क्योंकि देखिए बारह सौ सत्तासी के बाद जब बलबन गया तो मंगोलों को एक बहुत बढ़िया मौका मिल गया। लेकिन आपको जान के हैरानी होगी कि जब मंगोल पूरी दुनिया को हरा दिए, वो भारत पे इतना पीटे गए, इतना पीटे गए कि क्या बताएं। तो चार हजार मंगोल्स ने अटैक किया एक बार, तो बहुत मारा जलालुद्दीन की सेना ने, बहुत मारा, दौड़ा दौड़ा के मारा, और चार हजार सैनिकों को लेके चार हजार मंगोलों को पकड़ लिया। सोचिए, जो बड़े बहुत ताकतवर थे। अब उसके बाद क्या हुआ कि आ, उनका जो सेना था उलुग खान, ठीक है, तो <laughs> आया उसके सामने और बोला कि क्या हुआ बताओ, क्या प्रॉब्लम है, तुम्हारे हम गले नहीं काटेंगे, तुम परेशान मत हो, तुम आ जाओ, इस्लाम अपना लो और तुमको हम अच्छा खासा अच्छे से ट्रीट करेंगे। सेना का मूड खराब, सेना बोल रहे हैं ये अब अब बहुत हो रहा है, हद से ज़्यादा हो रहा है, दिमाग अब हो रहा है भेजा फ्राई, ये हम हम पागल हैं जो इतनी मेहनत करें, मारे पीटे लड़े जाके, और फिर तुम आके इनकी आओ भगत करो, अभी क्या बेवकूफ समझ के रखा है, ये मंगोल्स हैं, ये दोबारा मौका मिलेगा तुम्हारा सर काट देंगे। जलालुद्दीन बोला चुप रहो यार, चुप, क्या है यार, छोटी सी जिंदगी है, छोटी सी जिंदगानी फिर नहीं आनी, हमको तो प्रेम बनानी है, बढ़िया सी प्रेम कहानी, तो छोड़ो इनको। और इन लोगों को न्यू मुसलमान बोला गया, ये जो थे ना इनको न्यू मुसलमान बोला गया, ठीक है। और इनको कुछ जगह की तो गवर्नरशिप दे दी गई कि जाओ जाओ आराम से रहो, बढ़िया से रूल करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो Alauddin Khilji को लगा कि बेटा अब इसका वक्त आ गया। Alauddin Khilji की कहानी क्या है, इसका नाम था अली गुरशाप, बचपन का नाम बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ये एग्जाम में पूछा जाता है। Ali Gurshasp was the name of Alauddin Khilji. तो Alauddin Khilji का ये नाम था। तो Alauddin Khilji भैया बिल्कुल नहीं बनती थी इनसे, क्योंकि Alauddin Khilji को पता था हमारे चचा जान तो पागल हो चुके हैं। तो Alauddin Khilji जब यादव देवगिरी से आया तो Alauddin Khilji ने बुलाया कि अब देखिए दो कहानी, एक तो बोला Alauddin Khilji गया, दूसरा है कि Alauddin Khilji ने बुलाया। दूसरी कहानी ज्यादा वो है बिलीव करने वाली है कि अलाउद्दीन फरिश्ता ने काफी अच्छे से इसका वर्णन भी किया है। तो बुलाए, आ जाओ आ जाओ, कारा पे आओ। अच्छा, सबको पता था कि जलालुद्दीन खिलजी जाने वाले हैं, जलालुद्दीन खिलजी को भी पता था, लेकिन उन्होंने कहा कि चलो कोई बात नहीं, चलते हैं, मेरा बेटा है, बेटे जैसा है तो ऐसा तो करेगा नहीं है। तो Alauddin Khilji जैसे ही पूरी जलालुद्दीन सेना लेके गए कारा में, वहीं पे रोक दिया गया सेना को कि अकेले में मिलिए आप। तो जलालुद्दीन खिलजी गए Alauddin Khilji से मिलने, वहीं पे मार दिया Alauddin Khilji ने उनको अकेले में मिलके। और Alauddin Khilji ने अपने आप को फिर सुल्तान घोषित कर लिया कि I am the new sultan.
ऑफ दिल्ली। तो अब Alauddin Khilji जो है वो सुल्तान बन गया दिल्ली का। अब Alauddin Khilji ने क्या किया, देखिए, निहायती अनपढ़ इंसान, काला अक्षर भैंस बराबर, लेकिन Alauddin Khilji की कहानी से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। Alauddin Khilji की कहानी से आप यह सीख सकते हैं सबसे पहले कि ज्यादा अकल, बहुत ज्यादा, जैसे बहुत आपको लगता है कि खूब पढ़ लो सब कुछ अच्छा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर आपके पास कॉमन सेंस है, आपके पास बढ़िया स्ट्रैटेजी है, तो आपके पास डिग्री हो ना हो, आप जबरदस्त जीतोगे। कुछ भी नहीं था इसके पास, लोग भी बहुत ज्यादा इज्जत नहीं करते थे, लेकिन अपने स्ट्रैटेजी के कारण सेना के बहुत करीब, इसको पता था लोगों से डील कैसे करना है, इसको ह्यूमन नेचर के बारे में पता था, और वहाँ से ही इसने जो है वो प्रॉपर जो कंट्रोल जो है एक के बाद एक करके जो है वो हम ये देखते हैं कि इसने किया, ठीक है। तो जैसे ही Alauddin Khilji ने अपने, पहले तो खाली इसका खाली Alauddin Khilji, और जैसे ही जीता इसने, और उसके बाद लंबे लंबे टाइटल, अलाउद्दीन, मुजफ्फर, अहमदिया, मतलब लंबा लंबा सुल्तान मोहम्मद शाह खिलजी, ये सात आठ नौ वर्ड का कि मतलब पूरी एकदम पोथी बना दी कि ये हमने, क्योंकि टाइटल अज्यूम करना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता था। तो Alauddin Khilji बारह सौ छियानवे में आ गया और बोला कि हम जो है अब यहाँ के नए सुल्तान। अब सबसे पहले अलाउद्दीन, Alauddin Khilji क्या करेगा, सबसे पहले वो कंसोलिडेट करेगा, क्योंकि बहुत सारे राजपूत राजाओं ने विद्रोह कर दिया। That's it. अब इसमें दो चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हैं। सबसे पहले जो गुजरात के राजा थे रायकरण, वो चले गए थे देवगिरी, यादवाज ऑफ देवगिरी, वहीं रामचंद्र के पास, ठीक है। जैसलमेर वो Alauddin Khilji ने अपने कब्जे में लिया, रायकरण चले गए थे वहीं पे, ठीक है, मैं जा सके जब मैंने बताया। रणथंभौर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, तेरह सौ एक में राजा हमीर देव। अच्छा, हमीर देव राजा जब मंगोल्स ने अटैक किया, मंगोल्स ने तेरह सौ छियानवे और तेरह सौ सत्तानवे में अटैक किया था Alauddin Khilji के समय। तो Alauddin Khilji ने बहुत पीटा, बहुत मंगोल को बहुत मारा, पकड़ पकड़ के मारा, और तब इसने टाइटल लिया सिकंदर सैनी। याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है, सिकंदर सैनी जो है वो टाइटल किसने लिया था? Alauddin Khilji ने। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो जब सिकंदर सैनी ने टाइटल लिया तो कुछ मंगोल्स जो हैं वो राजा हमीर देव के पास चले गए और हमीर देव ने उनको शरण दे दी। और रथम, रणथंभौर का किला बड़ा मुश्किल था। आप समझिए कि रणथंभौर के किले को विजय करना जो है it was very very difficult, ठीक है। तो ये चीज है। तो अभी क्या होता है, तो अब सबसे पहले तो इसने क्या किया कि देखिए इसकी स्ट्रैटेजी सिंपल थी। ये क्या करता था, जो किला बड़ा मुश्किल होता था फतेह करना, क्योंकि किले के अंदर ही पूरा का पूरा शहर होता था, तो वहां पे बाहर डेरा डाल देता था और सप्लाई काट देता कि कब तक, कब तक तुम सह सब, सब हम भी देखते हैं। तो रणथंभौर के साथ भी उसने यही किया। सीज ऑफ रणथंभौर मैंने बहुत अच्छे से कवर किया है। तो रणथंभौर में भी खूब टाइम तक रहा ये, तो तीन महीने तक रहा, सप्लाई कट, और फिर अब राजपूतों को एक ना एक टाइम तो बाहर आना ही है, लड़ना है, और फिर उन्होंने जबरदस्त लड़ाई की, लेकिन अनफॉर्चुनेटली रणथंभौर पे कब्जा किसका हो गया? Alauddin Khilji का। फिर चित्तौड़, हम सबको पता है तेरह सौ तीन चित्तौड़, चित्तौड़ का किला तो अभेद्य था, मतलब चित्तौड़ के किले पे तो आप समझिए कि कोई भी जो है, कोई भी पार, पार पा ही नहीं सकता था, वो इतना खतरनाक था। राजा रतन सिंह थे, फिर पद्मावती की कहानी आप सबने सुनी है, ठीक है। तो जो चित्तौड़ का किला था भाई देखो, वो राजा, जैसे तो बोला जाता है कि, अ, पद्मावत में हम सबको पता है कि राजा पद्मा, रानी पद्मावती जो थी उनकी खूबसूरती पे बहक गया। और अब देखिए दो बात है, एक तो ये कहानी, दूसरा है कि ये तो एक्सपैंड करना ही करना था, क्योंकि चित्तौड़ वो पूरा एरिया जो है, वो पूरा रूट जो है वो कमर्शियली बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि वहां से ट्रेड होता था। जो भी रीजन हो, इन्हीं दोनों में से एक रीजन होगा। तो अब क्या किया इसने, डेरा डाल दिया। छह महीने तक रहा ये, मूवी पद्मावत में ये दिखाया है, छह महीने तक रहा। राजा रतन सिंह आए, राजा रतन सिंह ने बहुत मारा। देखिए राजपूतों में प्रॉब्लम कहां से हो गई, बहुत सारे ऐसे गद्दार निकले। राजपूतों को हराना बहुत मुश्किल था, बहुत ज्यादा मुश्किल था, लेकिन बहुत सारे ऐसे गद्दार निकले जो मिल गए Alauddin Khilji के साथ। और ये समय समय पे होता रहा। Alauddin Khilji ने खूब उनको, अच्छा एक और चीज अभी आपको बताऊंगा बहुत जबरदस्त, Alauddin Khilji ने खूब खूब उनको जो है वो, अ, मतलब पैसा दिया कि तुम हमारे साथ आ जाओ, तुम हमारे वफादार हो और हमारे साथ आओ। मिल गए उनके साथ। और फिर वही हुआ कि राजा अनफॉर्चुनेटली भाई ये, ये सब अंदर का तो सब जानते ही थे, और यही घर का भेदी लंका डाए। तो अब जब राजा रतन सिंह आए तो भाई नहीं हो पाया वो, ठीक है, सब पता ही था Alauddin Khilji को। अब राणा, रानी पद्मावती को लेने गया ये, लेकिन सबने जौहर परफॉर्म कर लिया, प्राण जाए पर वचन ना जाए, ठीक है। तो सबने जौहर परफॉर्म किया चित्तौड़ में, जितनी भी औरतें थी सबने अपने आप को इमोलेट कर लिया, सेल्फ इमोलेशन, जला लिया कि कुछ भी हो जाए लेकिन हम तुम्हारे हाथ तो नहीं लगेंगे। तो बड़ा बेआबरू होकर Alauddin Khilji जो है वो वापस निकला, लेकिन चित्तौड़ उसके कब्जे में आ गया, ठीक है। फिर सिवाना तेरह सौ नौ, जालौर तेरह सौ दस, ये भी दो किले जो हैं वो इसके पास आ गए, यानी कि राजस्थान का काफी बड़ा एरिया इसके पास आ गया, ठीक है। ये हिसाब किताब रहा। अब उसके बाद फिर भैया साउथ गया ये। साउथ में जैसा कि मैंने बताया यादवाज ऑफ देवगिरी, रामचंद्र, होता क्या था कि साउथ में जाना बड़ा मुश्किल था, बार बार तो आप जा नहीं सकते, ठीक है, तो बार बार आप जाओगे बड़ा मुश्किल होगा। तो अब क्या होता था कि जो साउथ में जो राजा थे वो Alauddin Khilji को कहते थे कि ठीक है आप टेंशन ना लो, पैसे आपको मिलते रहेंगे मंथली, क्योंकि Alauddin Khilji वहां बैठा थोड़ी ना रहेगा। तो वो वापस चला जाता था, लेकिन वो पैसे देते ही नहीं थे बाद में साउथ वाले, लगे अरे तो अब क्या हुआ कि Alauddin Khilji ने बोला कि चलो कोई बात नहीं, मलिक कफूर, मलिक कफूर जो कि नायब बना और बड़ा इंपॉर्टेंट था, ये बहुत ही सबसे क्लोज था ये Alauddin Khilji के जनरल। आपको पता ही ना मलिक कफूर जो है वो यूनिच था, है ना, मतलब किन्नर था मलिक कफूर एक तरीके से, तो होमोसेक्सुअल था। दो आपको पता है Alauddin Khilji से नाजायज रिश्ते थे मलिक कफूर के, ठीक है, बाइसेक्सुअल था, सॉरी Alauddin Khilji लड़कों से भी संबंध बनाता था, आदमी हूं आदमी से प्यार करता हूं। तो मलिक कफूर बड़ा प्री Alauddin Khilji का, तो मलिक कफूर को भेजा, ठीक है। अब यादवाज ऑफ देवगिरी रामचंद्र जो हैं वो फिर वही हुआ कि प्रॉब्लम क्रिएट हुई वहां पे, वो फिर नहीं जीत पाए और फिर उन्होंने कहा कि आप परेशान मत हो, हम आपको देंगे, पैसा देंगे, ठीक है, पैसा आपको मिलता रहेगा। ये हुआ। फिर उसके बाद काकतिया किंगडम, काकतिया किंगडम वो भी प्रॉब्लम, होयसाला किंगडम, इन तीनों किंगडम को, इन तीनों किंगडम को यहां पे खिलजी ने सबड्यू किया और बोला कि तुमको हमको पैसा देना पड़ेगा। बस पांड्यास को, पांड्यास को ये नहीं हरा पाया, ठीक है। अब उस समय जो होयसाला किंगडम के राजा थे वीर भल्लाल, अब वो पांड्या किंगडम को विजय करने गए थे। सुंदर पांड्या और वीर पांड्या, ये दो भाई दोनों आपस में लड़ रहे हैं, मुश्किल थी। तो वीर भल्लाल को लगा कि चलो कोई बात नहीं, जाते हैं और उनको हरा देंगे। बट अनफॉर्चुनेटली क्या हुआ कि इधर ये गए, राजा नहीं है तो उधर यहां पे अटैक हो गया। अब फिर वीर भल्लाल को पता था कि यार बहुत ज्यादा खून खराबा होगा, इससे बेटर है कि हम कोई संधि ट्रीटी साइन कर लें, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि हम आपको पैसा, वार्षिक पैसा जो है वो भेजते रहेंगे। तो ये साउथ में जो है वो Alauddin Khilji ने एक्सपैंड करने में कामयाब रहा। फिर मलिक कफूर जो है वो गया, लेकिन फिर मलिक कफूर भी बाद में फिर वो लौटा और उसको मार दिया गया, खत्म कर दिया गया, कोई दिक्कत नहीं है। क्या इसकी अभी कहानी अभी हम देखेंगे। तो ये पूरा का पूरा हिसाब था। अब गद्दारों की बात करते हैं। देखिए Alauddin Khilji was the first जिसने क्या किया, पॉलिटिक्स को और रिलीजन को सेपरेट कर दिया। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। पॉलिटिक्स और रिलीजन अलग कर दिया क्योंकि Alauddin Khilji को पता था कि ये जहां धर्म घुसेगा वहां पे मेरी ताकत कम होगी, ठीक है। ताकत की बात करते हैं, Alauddin Khilji का दिमाग देखिए आप, देखिए चतुर शासक कैसे है। Alauddin Khilji ने सबको गरीब कर दिया, वो चाहता ही नहीं था कोई अमीर हो। क्यों? क्योंकि अगर तुम्हारे पास पैसा होगा तो तुम रिवोल्ट करोगे हमारे खिलाफ। आर्मी को इसने पूरा अपने कंट्रोल में कर लिया। आर्मी को भी पैसा कम देता था, लेकिन आर्मी के लिए पैसा कम दे रहा है और इधर मार्केट में बहुत कुछ कर रहा है। बताता हूं भी कैसे। तो समझ लीजिए कि जो हिंदुओं के पास खूब सारी कैटल्स थी, हिंदुओं के लिए काल बन के था ये, काल बन के आया ये, खूब कैटल थी, खूब धन था, अच्छे कपड़े, हिंदू अच्छे कपड़े नहीं पहन सकते, हिंदू कैटल्स नहीं रख सकते। समझ लीजिए जो हिंदू बंगले में रहते थे, जिनका महल था, वो सड़कों पे आ गए, वो भीख मांगने लगे। और मुस्लिमों के साथ भी यही किया इसने, लेकिन हिंदुओं के साथ ज्यादा किया।
तो रिलीजियस पॉलिसी की अगर हम बात करें Alauddin Khilji की, तो बहुत ही ज्यादा खराब थी। इसने जजिया लगा दिया, जजिया कि अगर हिंदुओं को पिलग्रिम्स पे जाना है, तीर्थ यात्रा पे जाना तो जजिया देना पड़ेगा। ज़कात इसने लगाया, ज़कात इसने क्या किया, इसने लगाया अमीर मुसलमानों पे, ठीक है, लेकिन लगाया, यह चीज है। फिर इसने खराज, लैंड टैक्स, हिंदुओं को तो 50% देना पड़ता था और वन बाई थर्ड मुस्लिमों के लिए था, मुस्लिमों को कम हिंदुओं को ज्यादा। ग्रेजिंग टैक्स, वाटर टैक्स, जमीन है तो जमीन टैक्स, कैटल है तो कैटल टैक्स, हर जगह टैक्स लगा दिए। तो हिंदू परेशान, गरीब हो गए वो कि भाई हमारे पास तो पैसा ही नहीं बचा, हम क्या करें। ये हिसाब किताब। इसने एक होली आर्मी, जिहाद आर्मी बनाई थी कि अगर धर्म के लिए युद्ध होगा, ये एक नया धर्म, जैसे इस्लाम में चार खलीफा थे ना, सबसे पैगंबर मोहम्मद के बाद सबसे पहले राशिदून कैलिफेट्स आई, फोर गाइडेड वंस जिनको बोला जाता है, ठीक है, सबसे पहली, फिर उमैयद, फिर अब्बासिद और फिर ऑटोमन्स। तो ये भी चार, इसने चार लोगों को नियुक्त किया, ठीक है, कि हम नया धर्म बनाएंगे, अब से हम नया धर्म की स्थापना करेंगे। ये अपने आप को बहुत बड़ा मानता था, he was the representative of God, ये ऐसा बोलता था, समझ रहे हो, कि मैं ही भगवान हूं, मैं रिप्रेजेंट, जो बोला अल्लाह ने बोला है मेरी जबानी से। गद्दारों की बात करते हैं, अभी मैंने आपको गद्दारों के बारे में बताया। जलालुद्दीन को मारने में क्या किया था कि बहुत सारे जो लोग हैं वो इसके साथ हो गए थे, बहुत सारे लोग, ठीक है। और इसके बाद क्या हुआ था कि जब खूब सारे Alauddin Khilji के लोग साथ हुए कि जलालुद्दीन को मार दो, उन लोगों को लगा, गद्दारों को लगा कि Alauddin Khilji उनको रिवॉर्ड देगा। पता Alauddin Khilji ने क्या किया, सबके सर कटवा दिए, लाइन से रखो सबका, और सबके एक साथ साठ साठ साठ, और पूरी मीनार बना दी। क्या हो। अब जब इससे पूछा क्यों किया, इसने बोला कि ये अगर अपने मालिक के साथ, जलालुद्दीन खिलजी के वफादार थे, उनके साथ गद्दारी कर सकते हैं, तो क्या गारंटी है कि कल ये मेरे साथ गद्दारी नहीं करेंगे। ये तो सबसे बड़े आस्तीन के सांप है। गद्दारों के साथ Alauddin Khilji ऐसा ट्रीट करता था कि तुमने हमारी मदद नहीं की है, तुमने अपने लिए कब्र खोद ली है। यह था आर्कली खान। आर्कली खान जो है वो जलालुद्दीन का बेटा था, ठीक है, और मुल्तान और सिमाना का गवर्नर था एक तरीके से। तो पूरा पाकिस्तान वाला जो एरिया है ना, इस पे ये कंट्रोल करता। बारह सौ सत्तानवे से रिवोल्ट कर दिया था कि मेरा है, मैं सुल्तान बनना चाहता हूं, तो इसने उसको भी हराया, आर्कली खान को भी हराया Alauddin Khilji ने, ठीक है, ये चीज है।
उसके बाद बहुत सारे इसने अलग अलग डिपार्टमेंट जो है वो बना दिए। एक डिपार्टमेंट ये होगा, एक दूसरा डिपार्टमेंट ये, तीसरा डिपार्टमेंट ये, चौथा डिपार्टमेंट ये। चार इसके ऑर्डिनेंस इशू किए जो सबसे ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। तो चार ऑर्डिनेंस हैं दोस्तों। तो इसमें सबसे पहले तो द फर्स्ट थिंग, जो सबसे पहला फोर ऑर्डिनेंस बड़ा ही इंपॉर्टेंट है कि इसने ऑर्डर निकाला कि ये करना ही है। अच्छा, ये क्यों निकाला ऑर्डिनेंस, पहले समझिए। इसने ऑर्डिनेंस इसलिए निकाला कि सबसे पहले तो हमने बताना कि ये नहीं चाहता था कि कोई भी अमीर हो, ये रिवोल्ट को रोकना चाहता था, क्योंकि ये ये समझ गया था, पढ़ा लिखा नहीं लेकिन समझ गया था कि अगर मैंने गरीब नहीं किया किसी को तो कल इनके पास पैसा आएगा। देखिए सिंपल सी बात है कि लोगों को इतना उलझा दो कि वो इस बारे में सोचे ही ना। हिंदुओं से इसने सारा पैसा छीन लिया। कैसे छीना? खूब टैक्स लगा दिया, हर चीज पे टैक्स। टैक्स यानी कि इंसान ज्यादा मेहनत करेगा, और ज्यादा मेहनत करेगा तो जाहिर सी बात है उसके पास इतना टाइम ही नहीं रहेगा ये सब सोचने के लिए। तो इसने सबको गरीब कर दिया, हर कोई गरीब हो गया। क्यों? क्योंकि रिवोल्ट ना हो, रिवोल्ट नहीं चाहता था ये। अब रिवोल्ट ना चाहने के लिए इसने ऑर्डिनेंस सिस्टम ले आया। सबसे पहले क्या किया, सबकी पेंशन बंद, जो गिफ्ट्स तुमको मिलते थे, जो भी तुमको लैंड मिला है वो सब अब राज्य की है, सेंट्रलाइजेशन। अब सब, अब कुछ नहीं मिलेगा आज से, सब बंद, वापस करो गिफ्ट। जितने भी गिफ्ट मिले हैं, जो भी पेंशन मिली है, जितनी भी चीजें तुमको मिली है, ये हटा दो, बहुत तेजी में हटाओ, ये चीज है। सबसे पहले तो उसने ये किया, तो लैंड ग्रांट्स हो गए, सब खत्म, आओ हमारे पास वापस आएगा। अरे ये क्या हुआ, सब सन्नाटे में आ गए। दूसरा, इसने वाइन्स को खत्म किया। तीन ऑर्डिनेंस थे कि कोई शराब ना बनेगी ना कोई पिएगा, क्योंकि शराब पीने के बाद लोग बहुत उलझलूल हरकत करते हैं। खुद भी इसने शराब वराब पीना छोड़ दिया था कि कोई शराब बनेगी नहीं, सब बैन करो, दैट्स इट, कहीं पे भी नहीं। फिर इसने रीऑर्गेनाइज एस्पियोनाज सिस्टम को इसने रीऑर्गेनाइज किया कि जासूस फैला दो हर जगह, हर जगह जासूस फैला दो। और जासूस फैलेंगे, अब आपको पता नहीं, अगर आप गलती कर रहे हो, आप राजा के बारे में उल्टा सीधा बोल रहे हो, तो जासूस है हमारे, बताएंगे तुमको, मार देंगे, रिवोल्ट ही नहीं होगा। आर्मी में जासूस, लोगों में जासूस, मार्केट में जासूस, अपने एडमिनिस्ट्रेशन में जासूस, नोबेल्स के बीच में जासूस, हर जगह जासूस ही जासूस। उसके बाद इसने बोला कि नोबेल्स जो हैं वो इंटरकास्ट मैरिज नहीं करेंगे, और अगर करेंगे तो हमसे कंसेंट लेंगे, क्योंकि यही जो मैरिज का अलायंस होता है ना अमीरों के बीच में, यही बहुत बड़ी प्रॉब्लम का वजह बनती है हमारे लिए। तो ये चार ऑर्डिनेंस जो है वो इसने निकाले। फिर इसने अलाई दरवाजा, ठीक है, ये बनाया, सिरी जो सिटी ऑफ सिरी है वो बनाई इसने, है ना, इसकी स्थापना की इसने। और अब अगर इसकी आर्मी की बात करें, मिलिट्री पॉलिसी की बात करें, तो इसकी आर्मी तगड़ी थी, इसने आर्मी को अपना डिवाइड किया हुआ था, ठीक है। सबसे पहले तो वो आर्मी थी जो कि खालसा है। अब देखिए आर्मी क्या है, आर्मी भाई ये सब देखिए फ्यूडल सिस्टम इस समय एकदम पीक पे, तो खालसा मतलब क्या, जो हमारे पास रहेगी खालसा आर्मी, राइट, ठीक है। तो ये हिसाब किताब कि मतलब जो केंद्र के पास, जो Alauddin Khilji के पास जो आर्मी है वो, देन उसके बाद जो प्रोविंशियल गवर्नर के पास आर्मी है, ठीक है, जो गवर्नर्स के पास आर्मी एक तो वो रहेगी, वो भी रहेगी। फिर उसके बाद जो हमने लैंड ग्रांट्स दिए छोटे छोटे लोगों को, फ्यूडल आर्मी, वो अपनी आर्मी बना ले। फिर उसके बाद एक होली आर्मी रहेगी वॉर के लिए, कि अगर धर्म के लिए हमको कुछ जीतना है, अगर किसी किंगडम के लिए हम जा रहे हैं तो हमारी जो सेंट्रल वाली आर्मी है वो जाएगी। किसी पर्टिकुलर एरिया को जीतने जा रहे हैं तो प्रोविंशियल वाली आर्मी, लोकल एरिया को सप्रेस करना है, शहर में कुछ दंगे हो रहे हैं, फ्यूडल आर्मी को भेजो। और अगर धर्म के लिए तो होली, ये इस्लाम का प्रचंड ये वो था कि कुछ नहीं, बहुत सारे मंदिर तोड़वाए भी और कुछ मंदिरों में दान भी दिया, सब पॉलिटिक्स है, लेकिन बहुत सारे सोमनाथ हो गया, सिवाना हो गया, कई ऐसे मंदिर, मदुरई हो गया, इसने तोड़े, ठीक है, मुश्किल था ये हिसाब किताब। तो बहुत क्रूर शासक था, मैंने क्या बताया, हिंदुओं के लिए बहुत इंटॉलरेंट था ये। फिर उसके बाद अगर इसकी, चलिए टैक्स तो मैं आपको बता ही चुका हूं, ठीक है, हर चीज पे टैक्स लगता था। ये एक वॉर टैक्स था खाम्स, ठीक है, तो वो भी टैक्स लिया जाता था। और ऑर्डिनेंस बता लिया मैं, और देखता हूं मैं कुछ बचा, बचा है कि नहीं, लेट मी सी। हिंदुओं के लिए मैं बता दिया, मिलिट्री बता दिया। लैंड की अगर बात करें तो लैंड भी इसके पास काफी तरीके के होते थे। एक तो ये इनाम देता, वक्फ, जैसे आप वक्फ बोर्ड देखते हो, देखते हो ना कि जैसे अगर आपको मस्जिद बनाना है या जो मुस्लिम स्कॉलर्स हैं उनको इनाम दे दिया कि लो तुम रखो इनाम में, ये ये तुम्हारा इतना बड़ा जो है वो लैंड है, ठीक है। ये एक तो इनाम में काफी लैंड देता था। फिर उसके बाद जो ये आपके आर्मी होते थे, बड़े बड़े ऑफिशियल्स होते थे, उनको भी लैंड देता था, ठीक है। फिर उसके बाद वलीज या मुक्तीज को लैंड देता था, ठीक है, मुक्तेदार जिसको बोला जाता है। तो उसी से ही टैक्स आता था बेसिकली, और उसी पे ही आर्मी बनती थी। तो इसलिए पूरा का पूरा जो है वो सिस्टम जो है इसका वो रहता था, ये चीज है। तो Alauddin Khilji का ये सारी जो है मतलब काफी ज्यादा इससे इसको ताकत मिली। अब देखिए ये सब तो चल रहा है पैरेलली, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, लेकिन मुश्किलें तो आपको आएंगी ही आएंगी, क्योंकि इतना आसान तो है नहीं। एक और चीज आपको बता दूं, हाँ, मार्केट रिफॉर्म्स। देखिए ये इसने क्या किया, इसने मार्केट के प्राइजेस फिक्स कर दिया। तो Alauddin was the first. Shahana Mandi एक ऑफिसर होता था, ठीक है, मार्केट ऑफिसर होता था। अब देखिए ये आर्मी को ज्यादा पैसा नहीं देता था, तो आर्मी कहां से, मार्केट में सबके प्राइजेस फिक्स। अब इसे डेंजरस क्या, मान लीजिए कि जब मंडी लगती है, अब आलू को मिलना है पंद्रह रुपए किलो, लेकिन इसने बोला पांच रुपए का ही मिलेगा, हमको फर्क नहीं पड़ता, डिमांड सप्लाई से कोई मतलब ही नहीं है, एक रेट है इसी पे ही मिलेगा। तो इसमें कौन मरेगा? जो वहां पे, जो लोग होंगे, जो बेच रहे, जो व्यापारी हैं। तो इसने फिक्स कर दिया हर चीज की डिमांड कि प्याज इतने रुपए किलो मिलेगा बस, अनाज इतने रुपए किलो मिलेगा, इससे नीचे जाओगे ही नहीं, फिक्स है ये पूरा का पूरा। और अगर तुमने जरा सा भी घपला किया तो जितने, जितने का तुमने घतरा घपला किया ना, उतना मांस निकाल लेंगे तुम्हारे बॉडी से। ये इतने ज्यादा क्रूर पनिशमेंट होते थे। तो सबकी बैंड बज गई। तो ये रिफॉर्म्स थे Alauddin Khilji के। अब 1316 में Alauddin Khilji का खेल खत्म हो गया। मलिक कफूर ने, क्योंकि अब Alauddin Khilji पूरा बेड पे था, 1310 के बाद से Alauddin Khilji के पास इतनी कोई खास ताकत भी नहीं बची थी, कर्म वापस आते ही है तो कर्मा फाइट्स बैक, तो पूरा बेड पे लेट गया ये, बिस्तर पे आ गया ये, और मलिक कफूर ने इसको खत्म कर दिया। अब उसके बाद इसका बेटा शिहाबुद्दीन, ठीक है, 6 साल का, वो बना। अब वो जब बना तो मुबारक शाह 17-18 साल का था, मुबारक खिलजी बेसिकली शाह बोल रहा हूं, तो मुबारक खिलजी भी Alauddin Khilji का बेटा था, ठीक है। शिहाबुद्दीन 6 साल का, मुबारक खिलजी ने बोला कि हम इसके जो है वो आ, हम इसको मतलब प्रोटेक्ट करेंगे। अच्छा, मलिक कफूर का क्या, मलिक कफूर को भी मार दिया, मलिक कफूर को भी, मलिक कफूर को लगा गद्दी मेरी है, लेकिन इसको भी मार दिया नोबेल्स ने, क्योंकि भाई खून को ही वो देखेंगे, जो आपकी ब्लड लाइन है उसी की वो इज्जत करेंगे। तो अब यहां पे जो मुबारक खिलजी है, मुबारक खिलजी ने इसको मारा, शिहाबुद्दीन को, अपने भाई को मार दिया, छोटे भाई को, 6 साल का था, आंखों में मिर्ची उर्ची डाल के अंधा कर दिया, खत्म कर दिया। उसके बाद क्या हुआ कि फिर 1316 से 1320 तक मुबारक खिलजी आता है। अब यहां से मुबारक खिलजी इतना बड़ा अय्याश, हद से, मतलब अगर आप इसके फरिश्ता ने इसके बारे, इसके बारे में लिखा है कि जीता जागता शैतान था, लेकिन इसने क्या किया, सब हटा दिया। जो भी Alauddin Khilji ने बोला शराब बनाओ, खूब बनाओ, टैक्स वैक्स सब हटा दिए। अब जैसा सुल्तान वैसे ही जनता। अब जो हिंदुओं की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो गई थी वो उनको वापस मिली। राजपूतों ने यहां पे फिर से राजा हमीर देव जो थे वो 1321 में आ गए और रणथंभौर का किला वापस अपने कब्जे में ले लिया। तो जो राजपूत थे, जो, जो Alauddin Khilji के समय सबड्यू हुए, वो वापस आ गए। और मुबारक खिलजी पस्त, उसको कोई मस्त, मतलब उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। वो समझिए कि इतना ज्यादा अय्याश कि वो प्रोस्टिट्यूट्स लड़कियों में डूबा हुआ, वो बुलाता था बाहर से, वैश्याओं को बुलाता था और बोलता था कि जितने भी नोबेल्स हैं उन सब पे सुसु करो। नोबेल्स को तो इसने अपनी जूती पे रखा हुआ था, समझ रहे हो, पूरे कोर्ट में नंगा घूमता था ये, पूरे कोर्ट में। और इसका जो दो भाई थे, एक तो खुसरो खान, ठीक है, उनके साथ संबंध बनाता, जबरदस्ती उनका रेप करता था, बलात्कार करता था, ये हिसाब किताब था। ऐसा भयानक अय्याश। अगर कहीं पे जब देवगिरी गया, क्योंकि जैसे Alauddin Khilji का गेम खत्म, वैसे ही यादवाज ऑफ देवगिरी फिर से उन्होंने रामचंद्र ने बोला कि हम एक पैसा नहीं देंगे, कुछ नहीं देंगे।
एक फूटी कौड़ी नहीं देंगे। अब Alauddin Khilji ने क्या किया था कि भाई उसने तो वो टैक्स लिया, लेकिन इसने बोला कुछ नहीं, तो फिर ये गया वापस यादवाज और देवगिरी के पास, रामचंद्र के पास, राजा रामचंद्र के पास। तो अब उसके बाद Alauddin Khilji ने क्या किया, सॉरी मुबारक खिलजी ने क्या किया, जब ये गया तो फिर खूब सारी औरतों का काफिला लेके गया, खूब। फिर वहां पे गया, अब सेना तो थी ही बड़ी खिलजी की, रामचंद्र बोला कोई बात नहीं, आप वापस पहुंचे तब तक आपको पैसा मिल जाएगा, लेकिन कोई पैसा नहीं मिला। और फिर मुबारक खिलजी को कोई फर्क नहीं पड़ा कि भाई पैसा मिले ना मिले, अपुन तो मस्त है, अपुन फुल मस्ती में, प्यार की कश्ती में, लहरों की मस्ती में, ये एकदम फुल ऑन। फिर खुसरो खान ने बोला कि अच्छा कोई बात नहीं बेटा, समय आने तो बताते हैं। तो जब हद से ज्यादा चार साल हर तरफ अय्याशी अय्याशी, इसने आपको, इसने टाइटल लिया था खलीफा तुल्ला का, ठीक है, खलीफा तुल्ला का इसने टाइटल लिया था, है ना। तो जब हर तरफ इसने अय्याशी अय्याशी दिख रही है, कोई टेंशन की बात नहीं, क्या ही प्रॉब्लम है, तब हम ये देखते हैं कि फाइनली खुसरो खान ने इसको मार दिया कि बेटा अब तुम्हारा गेम खत्म, गेम ओवर, गेम बजाता हूं मैं तेरा। और खुसरो खान ने मलिक, मलिक खिलजी को खत्म किया। और फिर 1320 में, और अल्टीमेटली जो जनरल मोहम्मद बिन तुगलक, अरे सॉरी गियासुद्दीन तुगलक, वो फिर आया और फिर उसने मुबारक खिलजी को खत्म, अ, ये, अ, अ, खुसरो खान को खत्म किया। और 1320 में फिर खिल, अ, तुगलक डायनेस्टी जो है उसकी स्थापना होती है और तुगलक डायनेस्टी फिर 1413 तक चलेगी। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, तुगलक डायनेस्टी का एक राजा आया मोहम्मद बिन तुगलक, बड़ा इंपॉर्टेंट राजा बना, ठीक है, 1326 से लेकर 1353 तक। हाईली क्वालिफाइड, मतलब आज का आईआईटीएन से भी जो आईआईटी कैट आईआईएम वैसा खूब पढ़ा लिखा, मतलब समझ लीजिए कि इतना पढ़ा लिखा और इतना ब्रिलियंट पढ़ने में कि क्या बताएं, पूरा का पूरा साम्राज्य डुबो दिया। मतलब इसको वाइस फूल किंग की उपाधि मिली है कि था तो बहुत पढ़ा लिखा, लेकिन इससे बड़ा बेवकूफ राजा कोई नहीं है। हम बात करेंगे मोहम्मद बिन तुगलक की अगले लेक्चर में, तो सेशन 9 हम लेंगे। तो I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, मजा आई होगी Alauddin Khilji और खिलजी डायनेस्टी के बारे में पूरी कहानी। शानदार प्रहार बैच आपका वेट कर रहा है, देर मत करिए। Thank you so much.